अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? होप कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे से होंगे, बहुत मज़े में होंगे। तो आज का जो हमारा वीडियो है ये है नेक का पार्ट फोर, जिसमें हम देखेंगे कि एलिमेंट्स को कैसे बनाते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देख लेना, क्योंकि इस वाले वीडियो में मैं आपसे कुछ इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहती हूँ, बेसिक कुछ इंफॉर्मेशन जो आपके वर्क में आपके काम आएगी। ठीक है, एंड तक ज़रूर देखना। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना, अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स भी करना ताकि मैं वो पढ़ूँ और अगले वीडियो में आपके क्वेश्चंस का आंसर भी दे पाऊँ। ठीक है, तो हमारा जो ये वाला है इसमें हमें सिर्फ़ और सिर्फ एलिमेंट का ही है कि एलिमेंट्स को कैसे बनाना है, जो कि बहुत सारे पैटर्न्स में आता है कि एलिमेंट्स को बनाना है तो इनको अलग से ही बनाना पड़ता है, क्योंकि हमारा सारा पैटर्न जो है वो एक दूसरे से रिलेटेड है, यानी कि जो हमारा एक साइड है वैसा ही हमारा सेम टू सेम दूसरा वाला साइड है, लेकिन जो हमारा सेंटर है वो किसी भी साइड से मैच नहीं करता है, सेंटर थोड़ा डिफरेंट है। तो मुझे सेंटर में दो एलिमेंट्स हैं, तो ये मैं दिखा रही हूँ आपको कि इनको कैसे करना है। ये बहुत सारे पैटर्न्स में होता है, मे बी शायद आपके पास कोई ऐसा पैटर्न हो जिसमें नेक वाले पैटर्न में सेंटर में ऐसा कुछ आता होगा, तो आप देख लो कि इसको कैसे करना है। तो प्लीज़ अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स देना अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हो आपके काम से रिलेटेड, तो अपने कमेंट्स करना। और कोशिश यही होती है कि आपके कमेंट्स पढ़े और नेक्स्ट वीडियो में उनके आंसर्स दूं, ताकि आपके जो डाउट्स है वो साथ साथ क्लियर हो जाए। तो यहाँ पे आ, मैं किसी का नाम लेना चाहूँगी, आयरम सुहेल और इरम सुहेल। प्रोनाउंस मुझे ठीक से हुआ नहीं है because of spell, तो जो भी आप हो ऐसा कुछ भी नहीं है डार्लिंग कि मैं आपका जो कमेंट है वो नहीं पढ़ती हूँ और आपके कमेंट्स को अवॉइड करती हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है मेरी जान। मैं सबके कमेंट्स पढ़ती हूँ और आपकी रिक्वेस्ट इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में पक्का पूरा करूँगी, यानी कि नेक का पूरा पैटर्न जब हम अपलोड करेंगे उसके बाद में आपकी और बहुत सारे लोगों ने जो रिक्वेस्ट की है कि बिगनर्स के लिए एक स्पेशल वीडियो फिर से एक बार, तो वो मैं ज़रूर करूँगी। I think अब आप खुश हो गई होंगी कि मैं बिल्कुल भी आपको अवॉइड नहीं कर रही हूँ, मैं सबके कमेंट्स पढ़ती हूँ, जितने भी लोग कमेंट करते हैं, चाहे इंस्टाग्राम पे डीएम करते हैं, चाहे अब ये है कि मैं नाम नहीं लेती हूँ, तो डार्लिंग खुश हो जाओ, मैंने आपका नाम भी लिया, आपके कमेंट्स मैंने पढ़े हैं, वो वाले भी जो आपने डिलीट किए हैं और वो वाले भी जो आपने डिलीट नहीं किए हैं, तो ठीक है। तो ये हमारा पैटर्न है, ठीक है। अब थोड़ा सा हम हमारे पैटर्न के बारे में भी बात करते हैं। तो हमारा जो पैटर्न है ये एलिमेंट्स है। तो एलिमेंट्स के बारे में मैंने आपको पहले ही बहुत इन्फॉर्मेशन दी है बहुत सारे वीडियोस में कि एलिमेंट्स को करने के बहुत डिफरेंट तरीके हैं और एलिमेंट्स के भी बहुत सारे टाइप्स हैं जिनको अलग अलग तरीके से किया जाता है। कोई एलिमेंट स्ट्रेट होता है, कोई स्लाइड में आता है, और भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं जो एलिमेंट्स में आते हैं। तो उन पे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो शूट किया है कि एलिमेंट्स के जो टाइप्स हैं कितने हैं और उनको हर एलिमेंट को करने का एक अलग तरीका है। और सबसे बड़ी बात जो एलिमेंट्स में है वो ये कि हर एलिमेंट को हम अंदर से अलग अलग तरीके से भर सकते हैं। यानी कि किसी एलिमेंट को हम अंदर से प्लेन भरते हैं, किसी एलिमेंट को हम अंदर से डबल जाली डालते हैं। यानी कि पहले हमने एलिमेंट बनाया, अगर वो बड़ा है तो हम उसके अंदर से एक और कवरिंग करते हैं जाली की, फिर हम उसके अंदर या तो प्लेन डालते हैं या फिर उसके अंदर एक लीफ डालते हैं। अगर लीफ की जगह है तो, अगर ज़्यादा जगह है तो फिर हम लीफ नहीं डालते हैं, तो फिर हम सिर्फ और सिर्फ प्लेन भरते हैं। या फिर अगर बहुत ज़्यादा जगह है तो फिर हम लीफ डालते हैं, फिर लीफ के बीच में से, यानी कि लीफ के बीच में और एलिमेंट की जाली के बीच बीच में से जो गैप है अगर वो बहुत ज़्यादा है तो फिर हम उसमें सर्कल्स बनाते हैं, सर्कल्स यानी कि टिक्स, ठीक है। तो उसके मैंने बहुत सारे वीडियोस में मैंने एलिमेंट्स के बारे में काफ़ी कुछ बताया है, लेकिन फ़िलहाल हमारा ये वाला पैटर्न है तो इस वाले पैटर्न में हमें वैसा कुछ नहीं करना है। तो जो मेरा कस्टमर है जिसका ये है, उन्होंने कहा है कि उनको इसमें प्लेन चाहिए, उनको इसमें कोई भी जो होता है जैसे हम मॉडिफाई करते हैं वैसा नहीं चाहिए उनको, तो इसमें हमें सिर्फ प्लेन भरना है। तो इसमें आप लोग सीखेंगे कि प्लेन किस तरह से भरा जाता है। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि प्लेन भरने के भी काफ़ी सारे टाइप्स है। बहुत सारे लोग शायद जो बिगनर्स है वो गलत तरीके से प्लेन भरते हैं। प्लेन क्योंकि प्लेन जब हम भरते हैं तो कोई स्टार्टिंग से स्टार्ट करता है तो एंड तक लेके जाता है, तो उसमें प्रॉब्लम ये हो जाती है कि वो ऐसे ऐसे लगता है जैसे एक साइड से एक ही तरफ गया है, यानी कि ऐसा लगता है कि जैसे प्लेन एक ही साइड की तरफ गया हुआ है, लगता ही नहीं है कि वो स्ट्रेट है। तो कोशिश यही होती है कि जब आप प्लेन भरो वो स्ट्रेट आए, एकदम स्ट्रेट, वो राइट लेफ़्ट नहीं होना चाहिए। तो आज मैं इसमें आपको वो दिखाऊंगी कि प्लेन को किस तरह से भरा जाता है और एलिमेंट्स को पहले कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर आपके नेक वाले पैटर्न में या कहीं पे भी आपका वो आता है तो आप, अगर आप बिगनर हो, आपको नहीं पता है तो आप प्लीज़ पहले प्लेन नहीं भरना, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा था कि मैम हम पहले प्लेन भरते हैं उसके बाद कवरिंग करते हैं। नहीं, आपको सबसे पहले कवरिंग करके लानी है जाली की, ठीक है, जो भी आपका एलिमेंट है, क्योंकि उसका ट्रेस ऑलरेडी आपके पास होगा, बिना ट्रेस के तो आप नहीं करोगे। तो आपको सबसे पहले आपके ट्रेस के ऊपर से कवरिंग करके लानी है, उसके बाद आपको अंदर का फिल करना है। चाहे कोई भी पैटर्न हो, कोई भी, ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एलिमेंट ही, चिनार का पैटर्न होता है उसको भी हमें सबसे पहले बाहर से कवरिंग करनी होती है, उसके बाद हम अंदर उसमें भरते हैं, या तो प्लेन भरते हैं या तो जाली भरते हैं। डिपेंड करता है कि व्यूअर्स की चॉइस क्या है, जो आपके कस्टमर्स हैं उनकी चॉइस क्या है, तो वही होता है, ठीक है। बिगनर्स के लिए स्पेशली मैं बोल रही हूँ, जिनको आता होगा उन्हें तो पता ही होगा, स्पेशली मैं बिगनर्स के लिए बोल रही हूँ कि कैसे करना है। तो यहाँ पे मैंने ऊपर से ही थ्रेड जोड़ा है निडल का, ताकि आप लोगों को पता चले कि बिना गांठ के भी थ्रेड कैसे जोड़ा जा सकता है, ठीक है।
अब यहाँ पे जो है ये सबसे मेन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मैं एक लाइन लूँगी स्ट्रेट, जिससे आपको क्या होता है ना कि जब आप स्ट्रेट लाइन लेते हो तो आप आपके पैटर्न को, यानी कि आप आपके एलिमेंट को या जो भी जहाँ पे भी आप उसमें प्लेन भर रहे हो, आप उसको दो हिस्सों में डिवाइड कर रहे हो। ध्यान रहे कि आप पूरा उसको दो हिस्सों में डिवाइड कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि एक साइड से ज़्यादा एक साइड से कम, मतलब थोड़ा सा डायग्नोज लगा के आपको सिर्फ और सिर्फ उसको स्ट्रेट लेते हुए जाना है एक लाइन को। उसके बाद आपको उसको दो हिस्सों में डिवाइड करना है, सेम टू सेम, दोनों दोनों हिस्से सेम टू सेम होने चाहिए, यानी कि इक्वल होने चाहिए, ज़्यादा तो नहीं, थोड़ा सा अगर हल्का सा रहेगा भी वो चलेगा, लेकिन ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो अब आपको देखना है कि जब आपने ये स्ट्रेट लाइन डाली है तो उसके बाद पहले आप एक साइड का करोगे, उसके बाद आप दूसरे साइड का करोगे, यानी कि पहले आप एक साइड में प्लेन भरोगे, उसके बाद आप दूसरे वाले साइड में प्लेन भरोगे, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पे देखना है कि वापस कैसे आना है, यानी कि जब हम प्लेन भरते हैं, जब हम टॉप पे पहुँचते हैं प्लेन भरते हुए, तो उसके बाद हम किस तरह से यहाँ पे इसको वापस लाते हैं। तो ध्यान रहे कि इसको किस तरह से करना है। यहाँ पे प्लीज़ एंड प्लीज़ थोड़ा ध्यान से देखना कि इसको किस तरह से करना है। उसके बाद हमें क्या करना है कि जो हमारे निडल का थ्रेड है, यानी कि हमारा जो एम्ब्रॉयडरी थ्रेड है, हमें उसमें जो स्टिचेस डालनी है वो थोड़ी नज़दीक नज़दीक डालनी है, क्योंकि अगर हम नज़दीक नज़दीक नहीं डालेंगे स्टिचेस तो हमारा जो तिल्ला थ्रेड है वो वो रोल हो जाएगा, वो बिल्कुल भी ठीक से नहीं आएगा फिर, ठीक है। तो कोशिश करना कि आप जो स्टिचेस ले रहे हो प्लेन में, चाहे आप प्लेन कहीं पे भी भर रहे हो, कोशिश करना कि वहाँ पे आप निडल वाले थ्रेड से जो स्टिचेस डाल रहे हो वो नज़दीक नज़दीक हो। ध्यान रखना यहाँ पे भी किस तरह से वापस जाना है, यानी कि हम हमें फिर से ऊपर की तरफ एक स्ट्रेट लाइन लेते हुए जाना है। ध्यान रखना कि इसको किस तरह से करना है, क्योंकि ये कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं जिनका आपको जब हम प्लेन भरते हैं तो आपको ध्यान रखना होता है कि इसको किस तरह से किया जाता है। तो ये हमारा है। इससे क्या होता है ना कि जो मैंने स्ट्रेट लाइन ली है कि पहले हम एक साइड भरेंगे फिर हम दूसरा साइड भरेंगे, इससे ये होता है कि हमारा जो प्लेन है वो स्ट्रेट आएगा। अगर हम एंड से इसको भरने की कोशिश करेंगे तो वो बेंड आएगा, वो स्ट्रेट नहीं आएगा। तो हमें जो हमारा पैटर्न है हमें इसमें स्ट्रेट दिखाना है कि प्लेन को स्ट्रेट में भरा गया है, ऐसा नहीं कि इसको बेंड करके भरा गया है। तो इस लिए ये बहुत इजी रहता है। मैं सजेस्ट भी आपको यही करूँगी, रेकमेंड भी आपको यही करूँगी कि आप सबसे पहले आपके पैटर्न को, आपके एलिमेंट को, आपके चिनार को, जो भी है चिनार को तो खैर दूसरी तरह से भरा जाता है, तो अगर आपका स्ट्रेट वाला पैटर्न कहीं पे है तो आप उसको दो हिस्सों में डिवाइड करो, चाहे वो छोटा है चाहे वो बड़ा है, उसके बाद ही आप उसमें अपना स्ट्रेट वाला थ्रेड भरने की कोशिश करें, क्योंकि वो फिर स्ट्रेट आएगा एकदम से, वरना वो नहीं आएगा, वो बेंड हो जाएगा, वो बिल्कुल ऑकवर्ड लगेगा। तो यही था कि इसको प्लेन किस तरह से भरा जाता है, ठीक है। तो अगर आप चाहो भी, जब हम इसमें एक स्ट्रेट लाइन लेते हैं ना, जो स्टार्टिंग में मैंने एक स्ट्रेट लाइन ली थी जब मैंने इसको दो हिस्सों में डिवाइड किया था, तो आप चाहो तो आप उस वाले लाइन पे एक जाली भी लेके आ सकते हो। अगर आपका पैटर्न ज़्यादा बड़ा है तो आप उस लाइन पे सबसे पहले जाली लेके आ सकते हो, उसके बाद आपका स्ट्रेट वाला आप जो प्लेन भरना है वो स्टार्ट कर सकते हो। मर्ज़ी आप ही की है, लेकिन मुझे इसमें जाली नहीं चाहिए थी इसलिए मैंने जाली नहीं डाली, वरना आप चाहो तो आप सेंटर में से इसकी जाली ला सकते हो, उसके बाद पहले आप एक साइड भर सकते हो, उसके बाद दूसरा साइड भर सकते हो। तो ये बिगनर्स के लिए ही कुछ पॉइंट्स हैं जिन्हें नहीं पता है, जो ऑनलाइन ही सीख रहे हैं यूट्यूब से, ये उनके लिए ही है। बहुत सारे लोगों ने मुझे बोला था कि आप प्लेलिस्ट बनाओ, तो मैंने प्लेलिस्ट बनाया है आप लोगों की आसानी के लिए, आप लोगों को आसानी हो जाए वीडियोस ढूंढने में, जिसमें मैंने नेक का, नेक के जो भी मैंने वीडियोस डाले हैं उनको मैंने अलग प्लेलिस्ट में बनाया है और उस पर मैंने नाम भी नेक का ही लिखा है। बॉर्डर के जितने भी मैंने पैटर्न्स के वीडियोस अपलोड किए हैं उसका अलग से प्लेलिस्ट है, और उसके बाद जो हमारे कुछ पैच के हैं या कुछ अलग से डिज़ाइंस है जो कि ट्रेस के बगैर होते हैं उसका मैंने अलग से प्लेलिस्ट बनाया। आप लोगों की रिक्वेस्ट थी तो मैंने बना दिया, ठीक है। तो आप लोगों के लिए आसानी हो जाएगी, कोशिश यही होती है कि आप लोगों के लिए आसानी हो जाए और डिक्टेट यानी कि एक्सप्लेन भी कुछ इस तरह से किया जाए कि आप लोगों के लिए आसानी हो जाए। कोशिश यही होती है कि मैं बहुत ज़्यादा सिंपल वर्ड्स में बोलने की कोशिश करूँ कि कैसे करना है। आई होप कि आप सब लोगों को हेल्प मिल रही होगी। इस तरह से जब आपका एक साइड कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आप दूसरी साइड से स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन याद रहे कि दूसरी साइड से आपको जाली वाले साइड से स्टार्ट नहीं करना है। जहाँ पे आपका प्लेन है वहीं से, जहाँ पे आपने सेंटर में स्ट्रेट लाइन ली थी उसी लाइन से फिर आगे प्लेन डालते हुए जाना है, ठीक है। जाली की तरफ नहीं जाना है, जहाँ से हमने स्ट्रेट लाइन ली थी वहीं से आगे जाना है, बिल्कुल इस तरह से जिस तरह से मैंने किया है। अगर आप लोग ऐसे करते हो तो आपका पैटर्न बहुत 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 ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखेगा। आपको बिल्कुल इसी तरह से करना है। अगर आप में से कोई मुझसे बात करना चाहता है तो कमेंट्स में ज़्यादा बातें नहीं होती हैं, आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे मुझे डीएम कर सकते हो। आईडी ऑलरेडी अबाउट में भी है, डिस्क्रिप्शन में भी है, और अगर किसी को नहीं मिल रही है तो आप लोन डॉट Fidaan instagram पे सर्च कर सकते हो, पब्लिक अकाउंट है, वहाँ पे आप मुझसे बात कर सकते हो आपके काम से रिलेटेड।
आपका जो पैटर्न है ना, जहाँ पे आप प्लेन भरते हो, तो उसमें आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो आपकी फिंगर्स है, जो आपकी उंगलियां हैं, आपको वो नीचे आपके पैटर्न के नीचे रखनी है। उससे क्या होता है ना कि आपका पैटर्न जो है वो टाइट आता है, यानी कि जो आप प्लेन भर रहे हो वो ढीला नहीं होना चाहिए। अगर वो ढीला होगा वो उखड़ेगा, तो अगर वो उखड़ेगा तो आपका पैटर्न खुल जाएगा। तो आप टाइटली, यानी कि जो आपके फिंगर्स है उसको टाइटली जहाँ पे आप प्लेन भर रहे हो वहाँ पे रखो, उससे आपका पैटर्न एकदम टाइट हो जाएगा। होप कि आपको कुछ हेल्प मिले, कुछ गाइडेंस मिले जो लोग ये करते हैं, ठीक है। बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट की है कि मैं नेक के और भी पैटर्न्स लेके आऊँ, तो इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो ज़रूर लेके आएंगे। बट नेक के पैटर्न्स में क्या होता है कि ये बहुत लेंथी हो जाते हैं। नेक के पैटर्न्स बहुत सारे पार्ट्स में आते हैं, उस वजह से भी हमें काफ़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि जिस जो नेक हम शूट करते हैं फिर हमें वहीं पे उसको रोकना पड़ता है नेक्स्ट शूट के लिए, तो इस वजह से काफ़ी प्रॉब्लम होती है। बट कोशिश करेंगे कि हम आपको नेक के पैटर्न्स के वीडियोस दें, अपलोड करें, आपको गाइडेंस मिले। बहुत सारे लोगों ने मुझसे ये भी पूछा था कि आ, आ, उनको इजी नेक के पैटर्न चाहिए। देखो ऐसे तो इजी कोई पैटर्न है नहीं, अगर आप बिगनर हो तो आपके लिए तो बिल्कुल भी फिर कोई पैटर्न इजी नहीं है या सिंपल नहीं है, क्योंकि स्टार्टिंग स्टार्टिंग में कोई भी काम इजी नहीं लगता है, वो थोड़ा थोड़ा टफ तो लगता ही है। उसके बाद ही आपका जो पैटर्न है वो अच्छा दिखेगा, वरना वो अच्छा नहीं दिखेगा। आपका काम है ये वाला करना, उसके बाद फिर अलग से इसको जो भी आपका है। लेकिन हाँ, कुछ पैटर्न्स होते हैं जो छोटे या बड़े होते हैं, तो हम कोशिश करेंगे कि जो भी हमारे पास छोटे छोटे पैटर्न्स हो कि नेक के, जो थोड़ा सा करने में इजी हो, आप लोगों को लगे कि ये इजी हो, तो हम उस पे पैटर्न्स, उन पैटर्न्स पे हम वीडियोस बनाएंगे और अपलोड भी करेंगे। कोशिश यही रहेगी। तो ये आप देख सकते हो कि ये वाला जो है ये किस तरह से आया है, कितना टाइट आया है, ठीक है। और जब आप प्लेन भरते हो तो कोशिश करना कि आप बहुत टाइटली इसको भरें और आप जो एक लाइन डाल रहे हो वो दूसरी लाइन से बिल्कुल उसके साथ चिपक जाए, क्योंकि आपका जो नीचे का कपड़ा है जिस पे भी आप कर रहे हो वो बिल्कुल भी नहीं दिखना चाहिए जब हम प्लेन भरते हैं। मैंने देखा है बहुत सारे लोग मुझे इंस्टाग्राम पे पिक्स भेजते हैं जो प्लेन भरते हैं या किसी भी पैटर्न की, तो उनके पैटर्न से काफ़ी कुछ होता है जिसकी वजह से वो बिल्कुल भी ठीक नहीं लगता है। प्लेन में इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि जब आप प्लेन भरते हो तो आपको नीचे का कपड़ा नहीं दिखना चाहिए। अब इस वाले में भी हम सेम टू सेम करेंगे। इसको हम पहले दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे इक्वली, यानी कि सेंटर से हम एक स्ट्रेट लाइन लेते जाएंगे ऊपर तक और उसके बाद हम फिर प्लेन भरना स्टार्ट करेंगे सेम वैसे ही जैसे हमने ऊपर भरा था, बिल्कुल सेम टू सेम है, इसमें कोई वो नहीं है। प्लेन जब भी आपको भरना होगा ऐसे ही भरने की कोशिश करना और फिर देखना कि आपका पैटर्न कितना अच्छा लगेगा आपको। अगेन बोल रही हूँ मैं, अगर आप चैनल पे नए हो तो please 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 like share and subscribe करना, कमेंट्स भी करना और अगर कुछ पूछना चाहते हो वो भी कमेंट्स में लिखना, किसी और पैटर्न पे आप वीडियो चाहते हो तो वो भी लिख लेना। कोशिश होगी कि जितने मैक्सिमम एक ही टॉपिक से रिलेटेड कमेंट्स आए होंगे उस पर हम वीडियो बनाएं, ठीक है। होप कि आप सब लोगों को ये वाला नेक का पैटर्न अच्छा लगा होगा। मैंने पहले भी बोला है ये वाला पैटर्न जो है ये बहुत ही इजी है करने में, अगर किसी को मिलता है तो वो इसको इजीली कर सकता है। बिगनर्स के लिए मैं एक अलग से वीडियो लेके आऊँगी, एक स्पेशल वीडियो। लोगों ने जो मुझसे आ, मांगा है कि आप एक अलग से वीडियो बनाओ फिर से उनके लिए, तो मैं बिल्कुल उनके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊँगी जिसमें मैं बहुत सारी इंफॉर्मेशन दूंगी, basic to advance, step by step कि कैसे करना है, किस तरह से करना है। तो प्लीज़ एंड प्लीज़ मुझे अपनी स्पेशल वाली प्रेयर्स में याद रखिएगा और सीखते जाइए, दुआ सबके लिए करते जाइए, मेरे लिए भी करना, अपने लिए भी करना और बाकी सारे लोगों के लिए भी करना। और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना, कमेंट बिल्कुल भी करना नहीं भूलना, क्योंकि बहुत एफर्ट्स लगाते हैं वीडियो बनाने में, तो आपके कमेंट्स आते हैं तो अच्छा लगता है। तो खुश रहिए, आबाद रहिए अपने अपने घरों में।